Hello friends, welcome back to my channel. So guys, आज हम शेयर करेंगे designer neck velvet umbrella kurti की cutting stitching का वीडियो बहुत ही आसान तरीके से step by step. So guys, ये डिज़ाइनर kurti बनाने के लिए मैंने ढाई मीटर वेलवेट फैब्रिक लिया है और स्क्रीन पर आप मेजरमेंट देख सकते हैं। इसी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग हम आज की kurti रेडी करेंगे। सो, सबसे पहले हम अपना फैब्रिक ओपन कर लेते हैं। ये हमारे फैब्रिक का पना है, यानी हमारे फैब्रिक की विड्थ है। सो ये एक इंच टेप से भी ज़्यादा है, लगभग 62 इंच है। सो ये इसका अर्ज़ है 62 इंच। और अब हम अपने फैब्रिक की लेंथ देख लेते हैं। तो किनारी वाली साइड को हमने यहाँ से डबल फोल्ड करके रखा है और जो इसकी लेंथ है वो है लगभग 50 इंच। तो ऐसे ये हमारा जो फैब्रिक है ये ढाई मीटर है। अब सबसे पहले हम इस फैब्रिक की दोनों साइड से किनारी कट कर लेंगे ताकि ये किनारी कटिंग के टाइम हमें कोई दिक्कत ना दे। सो हमने दोनों किनारियाँ कट कर ली हैं। फैब्रिक हमने डबल फोल्ड करके रखा है। इसके बाद हम एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर पर ले जाते हुए इस तरह से ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड कर लेंगे। सो गाइस, इस तरह से देखिए ये हमारी ओपन साइड है, फोर लेयर है एंड ये वाली साइड हमारी फोल्डेड साइड है। अब इस कॉर्नर से हम घेरे की मार्किंग करेंगे, यानी कमर की मार्किंग करेंगे। सो कमर का फोर्थ पार्ट करेंगे और उसमें हम एक इंच प्लस करेंगे। तो मैं यहाँ पर लगभग नौ इंच पर इस तरह से मार्क करूँगी। इसके बाद जो हमारी ओपन वाली साइड है, यहाँ से हम जो भी लेंथ आती है इंच टेप को इस तरह से नीचे की साइड से घुमाते हुए कर्व शेप में मार्किंग करेंगे इस तरह से। अब इस मार्किंग को हम अच्छे से डार्क कर लेंगे एंड एक बार चेक कर लेंगे तो ये लगभग हमारा साढ़े नौ इंच है। इसके बाद अब हमने जो हम कमर की मार्किंग की है, यहाँ पर हमने अपने टॉप पार्ट की रेडी लेंथ रखनी है, लगभग फिफ्टी इंच रखूँगी मैं टॉप पार्ट की रेडी लेंथ। और अब यहाँ से kurti की टोटल लेंथ ले लेंगे। सो मैं यहाँ पर लगभग 50 इंच पर मार्क करूँगी, दो इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ सीमिंग अलाउंस के लिए। अब हमने इंच टेप को ऊपर कॉर्नर पर रखना है और यहाँ से घेरे की जो भी लेंथ आती है उस लेंथ को हमने फॉलो करते हुए इंच टेप को आगे की तरफ घुमाना है और कर्व शेप में इस तरह से मार्किंग करते जाना है। सो ये हमारा घेरे का सर्कल इस तरह से कट हो जाएगा। तो देखिए मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हम इसको और अच्छे से डार्क कर लेंगे। अब जो हमने मार्किंग की है इस पर हमने कटिंग कर लेनी है। सो सबसे पहले हम कमर की साइड से कटिंग करना स्टार्ट करेंगे। हाफ इंच ऊपर से कटिंग कर रहे हैं। इसके बाद हमने नीचे घेरे में से कट कर लेना है। सो ये मार्किंग पर हमने इस तरह से कट कर लिया है। अब देखिए घेरा कट करने के बाद हमारा आगे की तरफ से ये जो फैब्रिक बचा है इसमें से हम अपने kurti का टॉप पार्ट और स्लीव कट करेंगे। सो ये इतना फैब्रिक हमारा काफ़ी है। तो घेरा हमारा कट हो चुका है। इसके बाद हमारा देखिए ये फैब्रिक डबल फोल्ड है अभी और टॉप पार्ट की जो कटिंग है मैंने पेपर पे कर रखी है। इसकी जो लेंथ है वो मैंने एक इंच एक्स्ट्रा ली है, सिक्सटीन इंच पर कट किया है। फिफ्टीन इंच पर हमारा टॉप पार्ट रेडी हो जाएगा।
और जो इसका शोल्डर है वो मैंने लगभग सात इंच के आसपास लिया है, जितना है उतना ही रखेंगे। एंड आर्म होल की लेंथ मैंने साढ़े सात इंच ली है, हाफ इंच कंधी डाउन कर दी है, तो यहाँ से लगभग हमारा सात इंच रह गया। इसके बाद हमने यहाँ से जो बस्ट लिया है वो टेन इंच लिया है और जो कमर की फिटिंग लगाई है वो हमने आठ इंच पर लगाई है। आगे की तरफ हमने दो इंच का सीमिंग अलाउंस ले लिया है। सो इस तरह से हमने पेपर पे अपना टॉप पार्ट ऑलरेडी कट कर लिया है। अब सबसे पहले हम अपना बैक वाला पार्ट कट करेंगे। सो फैब्रिक को हमने सिर्फ डबल फोल्ड करना है और जो हमने पेपर कट किया है बॉडी पार्ट का उसको इस पर ट्रेस करके हम कट कर लेंगे। सो यहाँ पर हमने इस तरह से रखना है और इस तरह से कट कर लेना है। सो गाइज़ ये हमने सिर्फ बैक पार्ट कट किया है। इसके बाद जो हमारा पेपर पे बॉडीज पार्ट है इसमें से हमने अब पैटर्न कट करना है। तो फ्रंट के लिए हमने कुछ मार्किंग कर लेनी है। तो देखिए नेक के साइड से मैं लगभग तीन इंच पर मार्क करूंगी। आप अपने नेक की विड्थ अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। सो तीन इंच मेरे लिए काफ़ी है। इसके बाद जो इसकी लेंथ रहेगी वो लगभग मैं साढ़े चार इंच लूँगी और नीचे से भी तीन इंच पर मार्क करके एक बॉक्स बना लूँगी इस तरह से। इसके बाद हमने इस मार्क को नीचे की तरफ सीधा कर लेना है। तो नीचे भी मैं तीन इंच पर मार्क करके इसको सीधा कर लूँगी इस तरह से। अब हमने इसको कट करना है। सो कटिंग हमने सिर्फ साढ़े चार इंच की लेंथ पर करनी है, जो हमने एक बॉक्स बनाया है। तो हमने कटिंग को सिर्फ यहाँ तक करना है जो हमारा बॉक्स है। अब इसको हम ओपन कर लेते हैं। अब देखिए जो हमारी ये वाली साइड है पेपर की, इस साइड से हम लगभग अपने नेक की लेंथ लेंगे साढ़े छः इंच। आप सात इंच भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर साढ़े छः इंच लूँगी। सो ये हमारे नेक की लेंथ होगी। इसके बाद हमने देखिए इस साइड से नेक की गोलाई देनी है साढ़े छः इंच की लेंथ तक इस तरह से। अब हमने इसकी कटिंग करनी है। तो इस कटिंग को सबसे पहले हमने सीधा कट कर लेना है जो मार्किंग की है। इसके बाद हमने अपने नेक की गोलाई कट करनी है। सो ये नेक जो होगा हमारा एक साइड से सीधा रहेगा और एक साइड से हमारा कर्व शेप में यानी गोलाई में रहेगा इस तरह से। सो इस तरह से हमारे फ्रंट पार्ट के दो पैटर्न कट हो चुके हैं। ये फर्स्ट है एंड ये हमारा सेकंड है। सो ये हमारे फ्रंट पार्ट के दो पार्ट हो चुके हैं। अब हमने इसके आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर देनी है। सो यहाँ से हाफ से पौने इंच अंदर की तरफ आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर देंगे।
आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग आप नेक से पहले भी कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारे दो पैटर्न हैं, छोटा वाला पैटर्न हम हटा देते हैं और जो हमारा बड़ा वाला पैटर्न है इसके नीचे हमने डेढ़ इंच पर मार्क करना है। सो यहाँ से डेढ़ इंच पर हमने मार्क किया है। इसके बाद हम ऊपर भी डेढ़ डेढ़ इंच पर एक एक मार्क करते जाएंगे। सो जितने भी हमारे मार्क आएंगे वो सब हमने डेढ़ डेढ़ इंच की दूरी पर मार्क करते जाना है इस तरह से। इसके बाद हमने इन मार्क को सीधा आगे की तरफ कट करना है लगभग 10 से 11 इंच की लेंथ पर इस तरह से। सो इन पट्टियों की जो चौड़ाई है वो लगभग डेढ़ इंच है। सो रैंडमली हमने इसको डेढ़ इंच पर मार्क किया और सीधा सीधा कट कर दिया है इस तरह से। अब हमने इस पैटर्न को फैब्रिक पर कट करना है। सो जो हमारा फैब्रिक है इसको मैं रॉन्ग साइड से रखूँगी इस तरह से और इसके ऊपर जो हमारा पैटर्न है उसको अच्छे से सेट कर देंगे। सो फ्रेंड्स, दोनों पैटर्न को हम फैब्रिक पर अच्छे से सेट कर लेंगे इस तरह से और यहाँ से इस साइड से मार्किंग कर लेंगे। सो मैंने मार्किंग कर दी है। अब यहाँ पे आप छोटा वाला पैटर्न देख सकते हैं, जो नेक की साइड है वो मैंने लगभग एक इंच एक्स्ट्रा लिया है यहाँ से। अब आगे की तरफ से हम इसकी कटिंग कर देंगे। सो तीनों साइड से हमने बराबर मार्किंग की है, बट जो नेक की साइड है जो सीधा कट था वहाँ से हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है छोटे वाले पैटर्न में। तो ये हमारा छोटा वाला पैटर्न है, जो एक इंच एक्स्ट्रा है ये हाफ इंच डबल फोल्ड होकर अंदर चला जाएगा इस तरह से। अब हमने बड़े वाले पैटर्न को कट करना है। सो जो हमारी फिटिंग वाली साइड है और आर्महोल वाली साइड है वहाँ से हमने बराबर मार्किंग की है और जो ये पट्टियाँ हैं इनके बीच में लगभग एक एक इंच का गैप देना है इस तरह से और आगे की तरफ इस तरह से गोलाई देकर मार्क करते जाना है। तो देखिए यहाँ से इन सब पट्टियों के बीच में एक इंच का गैप रहेगा इस तरह से। इसके बाद नीचे की तरफ से भी मार्किंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने इसकी कटिंग करनी है। सो पेपर मैं हटा देती हूँ और कटिंग करना आपको दिखा देती हूँ किस तरह से करना है। आर्म होल की साइड से एंड कंधे की साइड से बिल्कुल बराबर कटिंग करनी है एंड जो हमारी साइड में फिटिंग वाला साइड है यहाँ से भी बिल्कुल बराबर कट करना है। एंड इसी तरह से हमने इस साइड में जो हमारी लेंथ वाली साइड है यहाँ से भी बराबर कट करना है। इसके बाद यहाँ से थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा ले लेंगे यहाँ से, और जो नेक वाली साइड है यहाँ से भी हम लगभग हाफ से क्वार्टर इंच एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि हमने प्रॉपर नेक की लेंथ और विड्थ पर कट किया था। सो यहाँ पर हमने सीमिंग अलाउंस नेक में ले लिया है। इस तरह से हमारा ये दूसरा पैटर्न भी कट हो चुका है। तो ये दो पैटर्न हमारे कट हुए हैं फ्रंट पार्ट के। सो ये देखिए कुछ इस तरह से आएंगे। स्मॉल जो हमारा पैटर्न है इसकी लेंथ नेक की साढ़े छः इंच रहेगी और जो बड़ा वाला पैटर्न है उसमें कुछ इस तरह से प्लेट्स आएंगी इस तरह से, और ये यहाँ पर इसके साथ इस तरह से जॉइंट हो जाएगा।
तो यहाँ पर हमने अच्छे से प्लेट बनाकर इस तरह से इसके साथ सेट करना है। तो सबसे पहले हम अपना नेक रेडी करेंगे। सो नेक बनाने के लिए हमने जो हमारा ये छोटा वाला पैटर्न है, इसका जो एक इंच एक्स्ट्रा था, इसको हाफ इंच डबल फोल्ड करके अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। सो ये अंदर इस तरह से फिनिश हो जाएगा। इसके बाद हमने देखिए बड़ा वाला जो पैटर्न है नेक वाली साइड से, इसमें हमने पट्टी कट करके लगानी है। तो उसके लिए जो हमारे घेरे की कमर की साइड से दो पीस बचे थे, कट होने के बाद उसमें से मैंने एक ले लिया है और इसको हमने इसके ऊपर इस तरह से रखना है, यहाँ से अच्छे से मिलाते हुए, और जो नेक की गोलाई है उसके बराबर हमने इसको कट कर लेना है। इसके बाद हमने नेक की जो पट्टी होगी उसकी चौड़ाई लगभग डेढ़ से दो इंच रख लेनी है और इस पट्टी को यहाँ से इस तरह से कट कर देना है। अब हमने इस पट्टी को नेक पर लगाना है, तो सिंपली इसको हमने नेक की साइड में इस तरह से रखना है। दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी और क्वार्टर इंच इसको सिलकर हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे छोटे छोटे नॉचेस लगाकर। सो इस तरह से हमने नेक फिनिश कर लिया है यहाँ से। और जो हमारा ये छोटा वाला पैटर्न था इसको भी हमने हाफ इंच डबल फोल्ड कर दिया है। इसके बाद हमने अपने यहाँ पर नेक की लेंथ में मार्क करना है, तो साढ़े छः इंच की लेंथ पर हम मार्क करेंगे। अब देखिए जो हमारा बड़ा वाला पैटर्न है, यहाँ से हमने प्लेट्स बनाना स्टार्ट करना है। तो ये प्लेट्स की जो चौड़ाई रहेगी वो हाफ इंच रहेगी। सो सभी प्लेट्स में मैं पिन लगाती जाऊंगी, तो लगभग हमारी पाँच से छः प्लेट्स आ जाएंगी। सो गाइस जो हमारा छोटा वाला पैटर्न है, छः इंच के बाद जितनी भी लेंथ आती है बड़े वाले पैटर्न की, इस साइड को हमने उतना ही रखना है। तो उसी के हिसाब से हमने बस प्लेट्स बनानी है। सो यहाँ पर मैंने कोई मेजरमेंट नहीं लिया है, इसी तरह से रैंडमली मैंने ये प्लेट्स बनाई है और इसके बराबर इसको कर लिया है। अब इसके ऊपर हमने इसको रखकर यहाँ सेट कर देना है। सो यहाँ पर मेरा एक प्लेट और आएगी छोटी थी, तो यहाँ पर मैंने छोटी सी एक प्लेट बनाकर इसको इस तरह से सेट करके एक सिलाई लगा देनी है। इसके बाद हमने अपना छोटा वाला पैटर्न इसके बराबर रखना है, हाफ इंच इसके ऊपर यहाँ से, और यहाँ से अब हम इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे यहाँ से। तो ये हमारा नेक बिल्कुल सेट हो जाएगा। तो लीजिए इस तरह से ये दोनों पैटर्न हमारे एक दूसरे के साथ सेट हो चुके हैं। ये रॉन्ग साइड है और ये हमारी राइट साइड है। इसके बाद हम अपने बैक वाले पार्ट में नेक बनाएंगे। तो बैक वाला पार्ट हम इसको डबल फोल्ड कर लेंगे और नेक के लिए हम फिर से एक फैब्रिक पीस लेंगे, इसको हमने डबल फोल्ड करना है और दोनों की फोल्डेड साइड एक तरफ रहेगी। इस तरह से अच्छे से सेट कर लेंगे।
इसके बाद हम अपना फ्रंट वाला पार्ट लेंगे और उसकी कंधी चेक कर लेंगे। सो साइड से कंधी को मिलाते हुए रखेंगे और उससे लगभग क्वार्टर इंच एक्स्ट्रा पर मार्क करेंगे। अब हमने अपने नेक की लेंथ लेनी है। सो लेंथ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैं लगभग चार इंच लूँगी और नेक का शेप देकर इसको यहाँ से कट कर लूँगी। इसके बाद हम नेक की पट्टी की चौड़ाई कट कर लेंगे। तो नेक की पट्टी की जो चौड़ाई रहेगी वो एक से डेढ़ इंच रहेगी इस तरह से और गोलाई में इसको कट कर लेंगे। अब हमने नेक पर इसको सेट करना है। तो टॉप पार्ट राइट साइड ऊपर रहेगा, पट्टी इसके ऊपर इस तरह से आएगी और एक पैर की सिलाई लगाकर हम इसमें छोटे छोटे नॉचेस लगाएंगे। सो इस तरह से हमने देखिए नेक की पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया है। रेडी होने के बाद ये इस तरह से हो जाएगा। सो कंधी जॉइन करने के बाद ये पट्टी अंदर चली जाएगी। अब हमने कंधी जॉइन करनी है। तो यहाँ से हमने दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रखनी है और सिंपली अपनी कंधी जॉइन कर देनी है। जो बैक नेक की पट्टी है वो फ्रंट में लाते हुए हमने हाफ इंच का दबाव लेकर दोनों कंधियों को जॉइंट कर देना है इस तरह से यहाँ से। एंड इसके बाद हम दोनों की साइड में फिटिंग लगा देंगे। सो फिटिंग की मार्किंग हमने कर रखी है, साइड से फिटिंग लगा देंगे इस तरह से। तो ऐसे हमारा टॉप पार्ट रेडी हो चुका है। इसके बाद हम इसका घेरा जॉइंट करेंगे। सो गाइज, जिस तरह से हमने टॉप पार्ट के कमर की फिटिंग रखी है उतनी ही हमने घेरे की फिटिंग दोनों साइड से लगा दी है। दोनों की कमर की साइड बराबर है। तो यहाँ से हमने साइड से फिटिंग लगाकर नीचे से घेरा हाफ इंच डबल फोल्ड कर दिया है और इस साइड में भी हमने इसी तरह से फिटिंग लगाकर घेरा हमारा फोल्ड हो चुका है। अब हमने टॉप पार्ट और घेरे को जॉइंट करना है। तो उसके लिए हम टॉप पार्ट को राइट साइड में टर्न करेंगे यहाँ से और हमने टॉप पार्ट को घेरे की कमर की साइड से अंदर इंसर्ट करना है। साइड्स की फिटिंग आपस में एक दूसरे के सामने मिलाएंगे और सेंटर के सामने सेंटर रखेंगे। यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर पूरे सर्कल में एक सिलाई लगा देंगे। सो इस तरह से हमारा टॉप पार्ट घेरे से जॉइंट हो चुका है। इसके बाद हमने अपनी सिंपल स्लीव कट कर ली है, जिसको हमने फिटिंग लगाकर दोनों साइड से kurti से सेट कर देना है इस तरह से। सो फ्रेंड्स, ये हमारी सिंपल स्लीव है जो फैब्रिक बचने के बाद मैंने कट कर ली थी। स्लीव की कटिंग मैं काफ़ी वीडियो में बता चुकी हूँ, तो ये आप इतना कर सकते हैं। इस तरह से देखिए हमने दोनों स्लीव कर जॉइंट कर ली है एंड इसके बाद हम अपनी बेल्ट रेडी करेंगे। सो बेल्ट के लिए मैंने वाइट कलर का जॉर्जेट फैब्रिक लिया है। इसकी विड्थ मैंने लगभग छः इंच ली है और जो इसकी लेंथ है वो एटी इंच है। तो ये हमारा यहाँ से फोर्टी इंच है, इसको हम डबल कर लेंगे तो ये हमारा एटी इंच हो गया लेंथ में। तो ये मेरी एक ही पट्टी है। अब इस पट्टी के दोनों सिरों को हम क्वार्टर इंच डबल फोल्ड कर देंगे यहाँ से इसके बाद हमने इसको दोनों सिरों को साइड से मिलाते हुए एक सिलाई लगा देनी है। तो ये सिलाई रनिंग सिलाई में इस तरह से लग जाएगी। तो देखिए दोनों के हमने ये साइड किनारियाँ मोड़ ली है और साइड से इसमें एक स्टिच लगा दी है। इस तरह से पूरी पट्टी में हमने एक स्टिच लगा दी है। इसके बाद हम इस पट्टी के बीचों बीच एक मार्क करेंगे। यहाँ पर इस तरह से हमने बीचों बीच एक मार्क किया है। इसके बाद हमने देखिए इस साइड से लगभग दो इंच पर एक मार्क करेंगे एंड दूसरी साइड से भी हम दो इंच पर मार्क करेंगे। यहाँ पर अब जो हमने मार्क किया है ये सेंटर वाला, इसके दोनों तरफ लगभग एक पैर की दूरी पर एक एक मार्क करना है और इसको हमने इस तरह से तिरछा करके मिला देना है। सो मैं आपको क्लोज करके दिखा देती हूँ ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो जाए। अब इसी तरह से हमने दूसरे साइड में भी मार्किंग कर लेनी है। तो सबसे पहले इसके सेंटर में हमने मार्क किया। अब हमने साइड में दो दो इंच पर मार्क करके बीच के गैप को हमने हाफ इंच रखा है, इस तरह से मार्क कर देना है। सो कुछ इस तरह से हमने मार्क कर दिया है और इसके ऊपर हमने सिलाई कर ली है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक हम यहाँ से कट कर देंगे। सो ये पट्टी के जो साइड के हमारी सिरे हैं ये कुछ इस शेप में आ जाएंगे। अब हमने किसी भी नोकीली चीज़ से इसको इस साइड से बाहर की तरफ टर्न कर देना है। तो मैं पेन की हेल्प से इसको बाहर की तरफ टर्न कर दूंगी। सो ये बहुत आसानी से बाहर की तरफ टर्न हो जाएगा। सो पूरी पट्टी को हमने इसको बाहर की तरफ इस तरह से निकाल लेना है दूसरी साइड से। पट्टी पूरी तरह से हमारी जब बाहर आ जाएगी, इसके बाद हम इस पट्टी के ऊपर आयरन कर लेंगे। सो इस पट्टी को हमने आयरन की हेल्प से अच्छे से सेट कर लेना है। इस तरह से देखिए ये हमने पट्टी को आयरन कर लिया है। अब ये हमारी पट्टी अच्छे से सेट हो गई है। पट्टी के दोनों सिरे हमारे ओपन हैं। सो इसमें हमने डोरी इंसर्ट करनी है। आप किसी भी तरह की डोरी ले सकते हैं। मैंने ये डोरी ली है। अब इसको मैं हेयर पिन की हेल्प से इसके अंदर इस तरह से इंसर्ट करूंगी और इस पूरी डोरी को हमने इस पट्टी के अंदर से इस तरह से पास कर लेना है। सो गाइज़ अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, इस डोरी को हमने पट्टी के बिल्कुल बीचों बीच रखना है और एक सिलाई हमने डोरी के इधर लगानी है और एक हमने इधर लगानी है। सो जब हम हाथों से सेट करेंगे तो ये डोरी बीचों बीच आ जाएगी। अब इसको मिलाते हुए हमने डोरी से दोनों तरफ एक एक सिलाई लगा लेनी है और डोरी को हमने सिलाई के बीच में रखना है। तो दो सिलाई लगानी है और डोरी हमारी बीच में रहेगी इस तरह से। सो फ्रेंड्स, ये डोरी हमारी फैब्रिक के साथ बिल्कुल भी नहीं सिली है। इस फैब्रिक की पट्टी को हमने आगे की तरफ जितना खिसकाना है उतना खिसक सकता है और यहाँ से इस तरह से जितना हम खींचेंगे उतनी ये हमारी डोरी में पट्टी की जो गैदर्स है वो बन जाएंगी। इस तरह से बेल्ट हमारी रेडी हो जाएगी। इसके बाद हम डोरी के सिरे पर ये टाजल्स लगाएंगे। सो मैंने यहाँ पर चार टाजल्स लिए हैं।
आप इसमें फैब्रिक टाजल्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इन चारों टाजल्स को इस डोरी के सिरों पर सेट कर लूँगी इस तरह से। तो लीजिए गाइज़, ये बेल्ट हमारी रेडी हो चुकी है और टाजल्स हमने सेट कर लिए हैं। इसके बाद हमने अपनी kurti के नेक पर ये बटन सेट करने हैं। सो यहाँ पर हमने जितनी भी प्लेट्स सेट की हैं उन जस्ट उनके सामने एक एक बटन सेट कर देना है इस तरह से। सो इस तरह से हमारी ये kurti रेडी हो जाएगी। सो इस तरह से ये हमारी ब्यूटीफुल सी velvet umbrella kurti रेडी हो चुकी है। एंड आपको अगर इसका फाइनल लुक चाहिए तो ये रहा हमारी kurti का फाइनल लुक। सो आप देख सकते हैं कितनी हमारी ये ब्यूटीफुल एलिगेंट kurti रेडी हो चुकी है। ये kurti मैंने फुल फ्लेयर umbrella प्लाजो के साथ टीम अप की है। आप इस kurti को पैंट प्लाजो, स्ट्रेट पैंट या लूज़ प्लाजो या फिर आप अपने हिसाब से बॉटम वेयर के साथ टीम अप कर सकते हैं। सो गाइज़, इस विंटर्स में आप ये kurti डिज़ाइन ट्राई ज़रूर करें। एंड इस kurti के साथ मैंने ये सॉक्स बनाए हैं, जो मेरा फैब्रिक बचा था उसमें से मैंने ये सॉक्स बनाए हैं। सो इन सॉक्स का ट्यूटोरियल मैं पोस्ट कर चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो इसका वीडियो मैंने अपने दूसरे चैनल पर पोस्ट किया है, तो कमेंट बॉक्स में भी आपको इसका लिंक मिलेगा एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा। सो गाइज़, इस तरह से आप अपनी मैचिंग dress के साथ मैचिंग बूट्स भी बना सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर फॉलो करना ना भूलें, दोनों का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। सो इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.